Hello everyone, welcome to viral education class nine and ten Hindi. तो इस वीडियो में क्लास 9 के दुःख का अधिकार चैप्टर को पढ़ने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यह कहानी दुःख का अधिकार लेखक यशपाल जी के द्वारा लिखा गया है। इस कहानी के माध्यम से लेखक देश या समाज में फैले अंधविश्वास और ऊंचे नीचे के भेदभाव को बेनकाब करते हुए यह बताने का प्रयास किए हैं कि दुख की अनुमति सभी को समान रूप से होती है। प्रस्तुत कहानी धनी लोगों की अमानवीयता और गरीब की मजबूरी को भी पूरी गहराई से चित्रण करती है। कहानी के अनुसार लेखक कहते हैं कि वास्तव में कपड़ा ही समाज में मनुष्य का अधिकार और उनका दर्जा निश्चित करती है। जिस तरह से हवा की लहरें कटी हुई पतंग को नीचे जमीन पर नहीं गिरने देती, ठीक उसी प्रकार जब हम झुककर तबके की अनुभूति को समझना चाहते थे तो यह कपड़ा की बंधन और अड़चन बन जाती है। कहानी के अनुसार आगे लेखक कहते हैं कि बाजार में खरबूज बेचने आई एक अधेड़ उम्र की महिला कपड़े में मुंह छिपाए और सिर को घुटने पर रखे रो रही थी। आस पड़ोस के लोगों ने उसे घृणित नजर से देखा और उसे भला बुरा कहे। लेखक आगे कहते हैं कि आस पड़ोस की दुकानों से पता चलता है कि उस महिला का तेईस वर्ष का लड़का परसों सुबह सांप के डसने के कारण मृत्यु हो गई थी। उसके बाद घर में कुछ भी नहीं बचा था। जितना भी घर में धन था वो सारे मृत बेटे को विवाद में चले गए। घर में उसकी बहू और पोते भूख से परेशान थे। इन्हीं सब कारणों से वह वृद्ध महिला बेबस होकर भगवान के बटोरे हुए खरबूज बेचने बाजार चली गई थी ताकि वह घर के लोगों की मदद कर सके, परंतु बाजार में सब मजाक उड़ा रहे थे, इसलिए वह रो रही थी। बीच बीच में बेहोश भी हो जाती थी। वास्तव में लेखक उस महिला के दुख की तुलना अपने पड़ोस की एक संभ्राता महिला के दुख से करने लगते हैं, जिसके दुख से शहर भर के लोगों के मन उस पुत्र शोक से द्रवित हो उठते थे। लेखक अपने मन में यही सोचते चले जा रहे थे कि दुखी होना और शोक करने का भी एक अधिकार होना चाहिए। तो यही था दुःख का अधिकार चैप्टर। तो इसी तरह से आप लोग को एनिमेटेड वीडियो के माध्यम से सारे चैप्टर और सारे सब्जेक्ट को अच्छी तरह से पढ़ाया जा रहे हैं class 9 के। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उन लोग का भी हेल्प हो सके। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.